अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब लोग ठीक ठाक होंगे। आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। डिज़ाइन की तरफ जाने से पहले अगर किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और मुझे कमेंट में यह ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। डिज़ाइन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमेशा की तरह हमने एक डिज़ाइन क्रिएट करना है जो कि scenery drawing है। उसको हमने एक फ्रेम की ज़रूरत होती है जो कि हमने पहले ही सर्कल की सूरत में हमने ड्रॉ कर लिया है। अब आते हैं मेन डिज़ाइन की तरफ जो कि उस सर्कल के अंदर, उस फ्रेम के अंदर हम ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले मैं एक वॉल को क्रिएट कर रही हूँ। वॉल को क्रिएट करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि जितनी हमें ज़रूरत है, जितनी वॉल हमने क्रिएट करनी है उस साइज़ के हिसाब से हम छोटी-छोटी लाइंस को क्रिएट कर लेंगे। अब उसके अंदर जो है वो हम एक टाइल का डिज़ाइन क्रिएट करेंगे। जैसी इमेज हमें वॉल की चाहिए वैसे ही हम क्रिएट करेंगे। यहाँ ऑलमोस्ट हमारी वॉल जो है वो कंप्लीट होने वाली है। अब आते हैं दूसरी डिज़ाइन की तरफ। यहाँ पर एक ट्री को हम क्रिएट करेंगे। ट्री जो है वो फ्रेम के बाहर से उसकी जो रूट्स हैं वो निकल रहे हैं, इसलिए हम जो फ्रेम के अंदर जो है वो जस्ट उसकी ब्रांचेस को क्रिएट करेंगे। यहाँ पर हम ओवरऑल जितने भी वॉल के अलावा जितनी स्पेस खाली है वहाँ पर हम ब्रांचेस को बिखेर देंगे। हमने थोड़ी सी स्पेस छोड़नी भी है, वहाँ पर मज़ीद हम डिज़ाइन को क्रिएट करेंगे। अब तकरीबन हर ब्रांचेस के ऊपर जो है वो हम लीव्स को क्रिएट करेंगे। हमें थोड़ी बहुत स्पेस छोड़नी पड़ेगी, लेकिन ज़्यादातर हम फिल ही करेंगे क्योंकि हमें ज़्यादा लीव्स चाहिए। तो यहाँ पर हम मोस्टली जो है वो लीव्स को ही क्रिएट करेंगे ब्रांचेस को फुल करने के लिए और उसको दिखाने के लिए। यहाँ पर अब जितने भी उसकी जो रूट्स हैं, जो ट्री है, उसको दरमियान से उसकी हर ब्रांचेस को फिल कर देंगे ब्लैक कलर के साथ, क्योंकि हमारा जो थीम है ब्लैक एंड वाइट है तो हम उसको ब्लैक के साथ ही फिल करेंगे। यहाँ पर हम लीव्स को भी फिल करेंगे, लेकिन पहले जो है वो उसकी ब्रांचेस को फिल कर लेंगे। जल्दी फिल करने के लिए मैंने जो बड़ा मार्कर होता है उसका यूज़ किया है। अब छोटे मार्कर के साथ जितने भी लीव्स हैं उनको प्रोमिनेंट करने के लिए हम उनको फिल कर देंगे। यहाँ पर अगर किसी की तरतीब चेंज है या कोई आगे पीछे बन चुका है तो उसको मार्कर के साथ मज़ीद हम जो है वो स्मूथ कर देंगे ताकि जो एक परफेक्ट इमेज होती है वो यहाँ पे क्रिएट हो सके। ऑलमोस्ट हमारे जितने भी लीव्स हैं वो क्रिएट हो चुके हैं, उनके अंदर फीलिंग जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब आते हैं यहाँ पर एक लैंप को क्रिएट करेंगे। यहाँ पर एक लैंप नहीं होगा बल्कि दो लैंप होंगे। पहले जो है वो हम नीचे वाला क्रिएट कर लेंगे, देन उसके बाद जो है वो ऊपर वाला क्रिएट करेंगे। यहाँ पर दोनों का साइज़ थोड़ा सा चेंज नजर आ रहा होगा क्योंकि उनके दरमियान जो फासला है उसके हिसाब से हमने उसको क्रिएट करना है। यहाँ पर जो स्पेस मैंने दरमियान में छोड़ी थी वो इसलिए छोड़ी थी क्योंकि मैंने वहाँ पर एक मून को क्रिएट करना था। अब आते हैं डिटेल्स के अंदर। यहाँ पर सबसे पहले वॉल के अंदर ब्लैक पेंसिल जो होती है, ब्लैक पेंसिल कलर जो होती है उसके साथ हम फिलिंग कर देंगे। ज़्यादा डार्क नहीं करनी, बस लाइट लाइट सी करेंगे।
उसके बाद आते हैं स्काई वाली साइड पर, वहाँ पर हम उसी कलर के साथ जो है वो वहाँ से फिल कर देंगे। यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको क्योंकि हमने स्मूथ भी करना है। यहाँ पर मुझे हाफ में ही चाहिए थी फीलिंग, इसलिए मैं हाफ में ही कर रही हूँ, बल्कि नीचे वाले में नहीं कर रही। उसके बाद मैं उसको स्मूथ कर रही थी, लेकिन वो ज़्यादा स्मूथ नहीं हुआ, इसलिए मैंने यहाँ पर क्या किया है कि इसके बाद मैंने पेंसिल जो होती है लेड पेंसिल, उसके साथ उसको फिल कर दिया था एक दफ़ा दोबारा से, ताकि अगर मैं दोबारा से उसको स्मूथ करूँ तो वो हो जाए। क्योंकि लेड पेंसिल जो है वो स्मूथ हो जाती है, लेकिन जो कलर पेंसिल है वो स्मूथ नहीं होती, क्योंकि वो अजीब सा उसका टेक्सचर होता है, इसलिए वो कॉटन बड के साथ नहीं स्मूथ होती। यहाँ पर मुझे जो मून के साइड पर जो है वो ब्लैक ज़्यादा चाहिए था, इसलिए मैंने दो से तीन कोट्स किए यहाँ पर सबसे पहले कलर पेंसिल के साथ, उसके बाद वो स्मूथ नहीं हुआ तो उसके मैंने लेड पेंसिल के साथ फिल करके ऊपर से उसको स्मूथ किया। आज की वीडियो होती है कंप्लीट। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और मुझे कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो कैसी लगी। अब दे मुझे इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।